तूप अपने गोल ता क्रेटिकल ऐगल से गाथ ठीक है एक अपने गोल ऐसा चाहा सेगा पकाल गाल की ते लेटरल शेप्ट दी जेए लेटरल डिसप्लेसमेंट दस नी होवे ते लेटरल शिफ दा पामला साड़कुल से गा थेकलने सब दा स्लेब इंटो साइन ओफ आई माइनस आर ओवर कॉस ऑफ एंगल अफ रिफ्रेक्शन क्या आव अब येबल क्लियर ने यह स्राइब इस से लवाँ आएगा दिगा नाली जोडांगे परस्नम एरिकल से का अरे अब लाइट पासिज प्रम एर टू ग्लास अरे अब लाइट पासिज प्रम एर टू ग्लास ठीक है ऑप रिफ्रैक्टिव इंडेक्स अट अगल अब 30 डिगरी ठीक है लाइट जो तो एक वेल्यू मिसेंगा रिप्रेक्टिव इंडेक्स एए ग्लास दा संदु चाहिदा दस्या नहीं ठीक है यह मिसेंगा बन पॉइंट पाइव अपिटा स्टेंड वेल्यू हा ठीक है इनकेस ना भी दस्या हुए तर ताम ही पुता अपनी याद रहे कि एर पे ग्लास दा प्राइब अपनी दिगरी एनी एंगल फ़ेट पासिस अपने को गिवन अपने थटी डिगरी बेलकुल सौखा जेको सेना कैल्कुलेट था एंगल अप्रेक्शन एंगल आर्थी वेल्यू कैल्कुलेट करूँ और गिवन एया तोड़कुल रियाफलाइट पासिस फ्रम यह पासिस पासिस अपने को सेंपल जड़ा फॉर्मुला वा एंगल लगा दो साइन अई भाई साइन आप एंगल दो साइन आई वाई साइन आर और एदे एक्रोश यह पर साइन आर दी वैल्यू कर दिये था साइन आर आजाएगा साइन थर्टी ओवर वन पॉइंट पाइप स साइन थर्टी दी वैल्यू अपने को आजाएगी वन बै टू ठीक है एंटू आगाई फिफ्टीन बै टेन थे एनू सॉल करके आपने को जड़ी वैल्यू बांदी पहिया तू पाई दा पाई त्री दा वन बै त्री देर्पोर साइन आर दी वैल्यू जीरो पॉइंट थ् ठीक है उन्हां काल अपा गाले थे खतम किती हुई है कि भी ऐसाच टेबल देखे फिर अपाई एंगल डिफाइंड कर पाऊंगे कि किन्ने डिगरी दा वह एंगल हुएगा जदो साइन आर दी इनी वैल्यू आप दीगा उन इस तो के कंप्लीट हो जू जू येस उन एंग तो दा पॉम्ला दुजा यूज कर लांगे वी नो देट नियू दा सेकिंड फॉम्ला स्पीड प्राइट पावर एट पीटर पर सेकिंड उस सेकिंड मीटिम ने अदर आपने को लाइट दी स्पीड आजू क्लियर अजी जेडा सौका होएगा थोड़ा जा स्पीड ना चलांगे विटा उस दे अंतर सेकिंड हैगा अपने को लाइट पर लो सेकिंड इस स्टेट में जल्दी पर लो सेकिंड पर लिया हां जी सेकिंड एगेवन हाँ वट इस दा एपरेंट पुजीशन अपन ऑप्जेट बिलो ए रेक्टेंगुलर ब्लॉक अफ ग्लास सिक्स सेंटीमिटर थिक इप लेयर अफ वाटर फोर सेंटीमिटर थिक इस ऑन दा टॉप अफ दा ग्लास और गिवन एम्यू जी ते एम्य यह पंदर रिख लेके चलिए तर फोर सेंटीमिटर तक वाटर रिखोड यह बना और ऑब्जेक्ट जड़ावा वह एदे अंदर इते गदे पे आप ठेक हाँ जिदी रियल डैट्थ लेके चलिए तो जीदि रियल ब्लेक्ट लेके चलिये तो जिदी रियल डेफ ट्रेव तोटल आजाएगी रियल डेप्ट विचो ओनी डेप्ट माइनस कार लहाँ ते मिन्हों यह पता है लाग जाएगा मेरा ऑब्जेक्ट जड़ा दस सेंटीमेटर डेप्ट थे हा उधी शिफ्टिंग किन नहीं होई है क्या गल समझ आई जो दसी में यह सर्थ यह सब्सक्राइब अपने कोशन दर गॉडिंग जड़ीं आगी सेकंड बीट डब्यू गेवना जिदी वैल्यू अपने कोशन दर कॉडिंग लीट पोर वाई थी आगी ठीक है और उन्हें आपने को रीय डेप्ट जड़ीं यह बना ठीक है यह रियल डेप्ट अपने को जड़ी होएगी रियल डेप्ट अपनी टैन सेंटीमेटर गेवान तुसी दोना दी इंडिविज्वल एपरेंट डेप्थ काड़ देओ कि नहीं आईए ठीक है ओड़ी आपने को रेलेशन आए का वी नो दाट जीक है पहले टेज़र अपने जीक है अपनेकर वाई ग्लास मीडे में वली अपनेगड़ी बलीए अपने नीया थिक है एक्स वन ते य आ दिपाइन का लो ये तो वाई वन आजएगा एक्स वान भाई एंडियूजी तिद्धियर पूर वाइवान दी वैल्यू एक्सवन अपने को गिवन आप एक्चुल डफ्ट सिक्स सेंटीमेटर सेगी एदोन ना दी वक्री वक्री यह सी पुत कड़न लगे हैं ठीक है आची समझ लिया कर जो दसन लगा वाइवान कड़ांगे एनस शेंटीमेटर दी एक् आप करला ग्लास सर्पेस होगे ते ग्लास सर्पेस जीदी डेप्ट मेंको 6 सेंटीमेटर है ठीक है एदे विच्छो जदो आपजेक्ट में वसी व्यू कीता ते एदी जडी पुजीशन इत्थे मेनों अपीर होई या अन्ना एक 4 सेंटीमेटर ते आई यानि आफ 4 सेंटीम होगे वाटर सर्पेस होगे ते वाटर सर्पेस नी जिड़ा एस चलियल ते एप्रण दा कंसेप्ट बनाया एदे अकॉर्डिंगली वाटर ली यहीं सेम चीज बना दो की वाटर किनी डिस्प्लेश्मेंट दिखाएगा इदा माल से मिलावी जे वाइटू कटा ते ओ एक्स इनमाल एदे अकॉर्डिंगली आम एकुल फोर बाइट केना जी पोर बाइट री आ गया और एदे अंदर डेट होधी त्री सेंटीमेटर आगी एदा मतलब मेकॉल जड़ी ओधी रियल डेप्स सेगी जो छे सेगी ते चार लगी ठेके जे चार सेगी ते तेन लगी ठेके गलास और वाटर दे अंदर इसलिए जड़ी टोटल डिस्प्लेश्मेंट होई या वो मेकुल एक देड़ी चार और एक देड़ी चे तिन इननो एड़ करा ते एदा मतलब दस सेंटीमीटर थल्ले वाली चीज मेनों सेवन सेंटीमीटर ते देख दी पई इमां थ्री में थ ओच चरिये थे टोटल एक देप्थ चलिए तिक्च कातलिये वो में थंप्र देप्थ जडिय आईया वो मां यंग सेवन सेंटीमीटर तेक्ड़िया वो 씨म कातलिया खाब्य घंआ ते ड्म सेंटीमीटर थे willstन कर दीए आ चाँटा तो सेंटीमीटर निया तो थीन सेंटीमी पोजीशन कर दिये एपरेंट चेंज इन पोजीशन ऑब्जेक्ट दी जड़ी है कि आपको 10-7 यानि 3 सेंटीमेटर आ जाएगी क्या आचीज क्लियर अपनु इस सब्सक्राइब अपनु बोग की सर ठीक है चल जब करांशी तु थर्ड बोडी जिन्नी डैप्थ तेया उस डैप्थ नों सी एक्श डैप्थ केनिया जित्थे मिनु बोडी अपीर होई या कि भी एथे मिनु लगी या बोडी इसे सर्पेस तो एक्टनों वाए के आशी गाप एदा मतलो आर रियल डेप्ट एकसो हो गई एप्परेंट जड़ी अपियर होई है ओ मेरी वाई हो गई ते यू दा फॉर्मुलर रियर वाई एप्परेंट आ यानि एकस भाई वाई लेकले आपा क्योंकि दो वरी फॉर्मुला लाना सी इसलिए आपा एकस ते वाई दे दो पर यह बल बना ले है क्लियर है यह सो चल्ड नेक्स पनो जी जलिया भी थार्ड नो मेरी गल थार्ड है जी पढ़द एक वरी स्टेट्मन जल दी हाँ जी थर्ड चोने अपने क्यावा कि यह रेय ऑप लाइट इस इंसीडेंट एट एन एंगल ऑफ फॉर्टी फाइव डिग्री और वन फेस अपे रेक्टेंगुलर ग्लास लैप अफ थिकनेस तैन सेंटीमेटर ग्लास लैप थिकनेस गिवन हो गई और ओदे ते लाइट जड़ी इंसीडेंट कर दी भाइया ओदा एंगल ऑफ इंसीडेंस पॉर्टी फाइव गिवन है ठीक है रिफ्रेक्टिव इंडेक्स ग्लास दा गिवन है वन पॉन पॉइंट फाइटरल शिप्ट आई वाला फॉर्मूला आगे बटा है यह आज शिरू कर दे पे इस अपन प्रेसंट कर दे पिंट तैन सेंटीमेटर गिवन है उस्तों बाद अपने को गिवन से का ग्लास दा रिफ्रेक्टिव इंडेक्स यह अनि एम्यू जी वेल्यू वान पॉइंट फाइट गिवन है तीजा वरियेबल आ गया और उस तो बाद उने पुछी अपने को लेटरल तो लेटरल शेट अपने को लेटरल शेट करने अपने को अर और कितो लाकिया ये चल्ला वक्छी आ एक वी एक फेलो भालालिये फिर अपना आर भी आजाएगा फिर एलेशन यूस करारांगे विस्तों में नो आपने को लाजेगा विना देट A mu g it should be equal to sin i by sin r ठीक है बिटा ए तो sin r काड़ दियू sin r दी व्यादी सो अड़कुल बाने ही sin of 45 degree over energy 1.5 sin 45 1 by root 1 by root sin r दी व्यादी व्यादी sin 45, sin 45 वागया अपना 1 by root 2 into n पाड़ने 3 by 2 आप 1.5 नो split कारेके 3 by 2 read out का लो ठीक है root 2 by 3 हाँ जी clear अब जे yes sir इस तो बार फे तुसी लेटरल शिप्त दा फॉर्मुला लगा दो ना लेटरल शिप्त एक्वल टो T into sin of i minus r over cos of r value पड़ आप तुसी करने हाजी पोते टाइम ने लगा मांगे हो जाएगा yes sir चल पोर दी स्टेटमन पढ़ो जी थोड़े सौके है बटा जिदे चारते पाएं इसलिए थोड़ा स्पीड ना करते चल लांगे और दी स्टेटमन पढ़ लो बेटा पढ़ लिया पढ़ लिया कोश्य ने पना श्रू करें कोर रिप्रेख्टेव इंडेक्स ऑ वाटर एंड ग्लास ठेके, they are given to be 4 by 3 and 3 by 2 water the refractive index दिता हुआ water the refractive index जे नाल दा medium कोई नी ते बार बार के ना जी हमेशा air है तब so air the respectively water the refractive index 4 by 3 या glass the refractive index air the respectively अपने को 3 by 2 light केदरो केदर ने ट्रेवल गीती है water to glass water to glass ठीक है उने कैया जी ray of light traveling in water is incident on the water glass interface light water जो travel कर दे कर दे किदर नो गई glass या मतलब जी आप एकदर जो चला light water जो ट्रेवल करके आँ glass surface ने चली है light केदरो किदरो किदर नो गई है rarer to dancer dancer to rarer rarer to dancer ठीक हो क्योंकि glass solid medium water liquid आते वैसे भी liquid refractive index काट आते ग्लास जादा आना बिटा इस लिए रेडर टू देंसर आगी तो तुवर्स दो नॉर्मल जे रे डाइगरम बनानी पहाँजे उन्हों पुचिया उन्हें कि calculate the angle of reflection और जेटा angle of incidence सही डाइगरम नेसर वो थर्टी डी डिगरी आंगी अग्री इंड़ी आरे मूटे इंड़ें अग्लास उन्हें, अग्लास आथी आग्लास और आपने को अप्रकेंचिarm 5-0 तो फॉर्मूला पर लगाकेक कुछ या मैं टॉ बहुत rewrite Vных with respect to वॉटर इसलिए ग्लाष्टे रिट्रेक्टिव इन्ठीशन वॉटर दे रिट्रेग्टिव इन्थ स्ना डेवाइड़् करा लो ठीक है है अर जो थोग सब्सक्केट एरॉं Son सब्सक्राइब करें ते आपने को रेशों आगे साइन आप थर्टी ओवर साइन आप आप क्लियरा बचे यह सब्सक्राइब यह सब्सक्राइब कोई डाउट है गा ते एक वरी जरूर दास दो बुतल इन अपने को लेटे आगी वैल्यू थेकर जी ओवर आगे अपने को फोर बैट्री एकुल दू साइन थर्टी आगे अपना पॉइंट फाइब ओवर साइन आप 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 आस ओल कारके साइन आ दी रहालियू थोजू यह से यह सर्टी यह सब्सक्राइब कोई वर्येबल दा जे डाउट अब ज़रूर बोलो बचे क्लिए दर सार्य है नो यह से चल्ट मैं उन्दिर नेक्श यार दी जडी कंडीशन ना टिया यार दी ओ समय लो बिटा ठेके अपनों नमेरिकल चलोड पैनी बार बार यह यार चुसिए दर स्यासी कि जदो लाइट ऐसे चमेकल किसे डैंसर मीडियम चो ट्रेवल करके डैंसर इंसीडेंट कर दिया यदा आञ एंगल एंवर इंसीडेंस जहतिसंवे सब्सक्राइब क्रावर होई यह mêmes 예दी लोड इंसीडेंस when दो क्रेटिकल एंगल versucht दे पारिक बोड़ा में बेसे इन्वर्टी मेंगे लाएट Ü Нव्क्जीन तो संकक्क्राबर होजाधय है यानि ओधा एंगल अप्रेक्शन जेड़ा ओदो 90 डिगरी बांज जानदा और जए लाइट इस तो ज्यादा लार्ज एंगल पे इंसीडेंट करें तो सिक आसी जी लाइट से मीडियम दे अंदर बापिस मुड़ दी यानि एंगल अप इंसीडेंट जे ट्रेडिकल तो ग्रे प्रेड़ बापर हुन्दा ठीकें ओदों एंगल आर 90 फें ओदों म्यू इकल टू वानफर साइन सी हुन्दा एनिकल समय लगी ये सर्व और ये थे मिउदे अंदर सी कंडिशन कैसी एक ते जे कला मुँआ ना जब वानबे साइन सी दे बराबर लिखिया एक्चुल ते लाइट डैंसर तो रेडर जा रही है पर आर रलेशन ड्राइब करन लगे आर रलेशन ड्राइब करन लगे जे ता इन्हों में साइन सी लिखिया हुए वानबे साइन सी नहीं फिर उपर डैंसर थे थले रेडर मीडियमा पर नमेरिकल चे मोस्ली आपनों रिप्रेक्टिव इंडेक्स जदो भी गलास दा पॉर्टर दा किसे दा भी दसे आवा वो विद रिस्पेक्ट तो एर यानि उपर रेडर थले डैंसर इसलिए असी इन्हों रेडर डैंसर दी फॉर्म चे पड़न वास्ते आँ साइन सीधा भी रैसी प्रोकल कर लिया हुए इनिकल समय लग दी पी इस कंडिशन दो लेके अपने नमेरिकल करिये अपने कुल फिप्त नमेरिकल दिता हुने वेलोसिटी आप लाइट इन लीक्व इन लेस्टू पावर एट मीटर पर सेखेंड अगे कि वनना तोड़कुल और एयर दे अंदर लाइट थी स्पीड जेडिया वो त्री इंटू 10 वेस्टू पावर एट मीटर पर सेखेंड ठीक है और ओने कोस्टिन जा पाने क्या आवा इप रिय अप लाइट पास्स जारी या देंसर टू रेर ठीक है दन कैल्कुलेट दा वैली अप रेडिकल एंगल एदा मल तुसी क्रिटिकल एंगल कड़ना क्रिटिकल एंगल दा सिंबल के स्पीड अप लाइट एर अलमोस अपने दूने सीना लेग रहे हैं थुड़ा यह परेक पालियो है नो एतरो जे आपस लेंक करना थे वी नो दाट मियू एकोल तुम दा जी सी बाइवी ठीक है मियू एकोल टू सी बाइवी जदो लाइट रेडर टू डैंसर डैंसर डू रेर लिनी आर रिलेशन लिखे आपा ठीक है एदा मतलब एथे आप इन्हों लेट दे पे एए मियू लीकुड ली रखियो लिखें लगे एकन फ्यूजन लेना ची आ नहीं इसलिए इसलिए इदर चलो एए मियू एल लेके चलूंगे ठीक है इस मुमेंट ते इस सी बाइवी दी रेश हो ओ ठीक है ते दूजे पासे ए मियू एल एनू पाढ़ दे भे आप ठीक है जदो एनू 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 तो वान पाइ साइन आप रिटीकल एंगल या दोनों ही फॉर्मूले मेरे मियू दे एकोल आजो यह स्यूज दियरकोर अपने तो जे क्यालगुलेट करना साइन आप ठीकल एंगल ते एदी वैली में को जड़ी होएगी ओ वी बाइव सी बाने की जी जी एस से ठीक है तो इ यह से डिए से पने को विल्व कि निया कि जी अलाव 10 अपने को ला गाइजी बान पैटू यह सांगी इंगना इंगल ऑड़ी वानपैटु ऑ लती इंगल चुत था अधना की अधना की नीडियु वैल्यु और कि लंडशन था एड़न्य यह पार्वाइड हैं अधने क्ल प स्च ने मारिकल स्टेटमन पढ़ो और शेक्स ने स्टेटमन पढ़ो जली अली तो पड़े बचे लिए एंगल पर ग्लास एर इंटरपेस्ट तेके जी प्रिटिकल एंगल कारणा, गलास अर इंटर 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 एंगल है इंटर न Conten प्रिटिकल इंथसलों है बीट से एंगल पाइंचिदेंस इस फुर्टी डिग्री गिने की डियेवल गिवन कौन बोलेगा प्रिटिकल अंगल कड़ना हम गाइंगल के अपन। आइज अफ इंस एंगल आप इंसीडेंस गिवननना अपने को भाइगा गिवननना डेलेटार प्रिग अपन। कहिया केना जी पर रे आप लाइट विच इंसीडेंट इन एयर तो अड़कोल जड़ा क्रिटिकल एंगल कड़ना तुसी उदली ग्लास एयर इंटरपेस हा लाइट एस विलेज यह मेंकुल एयर तो ट्रेवल करके ग्लास सर्फिस ते हिट करें तो अपनों कह देता कि लाइट कर गी आंगल उने में तो दस्याव एथे जो गिवना आ मिरकोल 40 डिगरी गवना ठेके जी और लाइट अपने स्ट्रेड पात तो जिना अंदर नों मोड दी आ उने आने क्या नॉर्मल देना लोगा एंगल किना आप ए मेरा एंगल अगल उप रीक्षन आ आपन उने क्या ज देके आई आगया सी आगया हाँ डेल्टा दी कंडिशन लमा थे आ एंगल थे आ एक पस्ट एंगल के बर्टीकली उपोजिटी इकोल है इसलिए डेल्टा प्लस आर आई ने बराबर है ते देर पूर अपने गोले तो आर दी वैल्यो आई माइनस डेल्टा डिवाइन हो जा अपना रिलेशन फिर उपर वाला यूज कार सकते होना का एक पास्ट से मूइव इकोल टूवन वैसाइन सी और दोजे पास्ट एपने कोल मीउव इकोल डूँ आई लिए अधिशन आजाएगा इक पास्ट साइन आई वैसाइन आरा जाएगा ठीक है और दूजे पास्ट आटकूल जड़ाए सच बनबे साइन सी सो एक तो जैसे अपने पाइन के लिए साइन पॉटी बाइसाइन ट्वेंटीपाइल इकोल आगया जी बानबे साइन सी कि अनुस वाइगे अपने को जड़ाए ग्रीकल एंगल ती वैल्यवा तो जो जो साइन फॉर्टी डिवेंटी टेबल तो लिखतानी ने दूरने टेबल चो देंगे लुए और ने टेबल चो कि फॉटी फाइव डिगरी होए थे अपने को वैल्यू होएगी हानना इस तो बाद सेवन पड़ो जी सेवन पड़ो जल्दिन स्केट्मन एक वरी इस बिल्कुल इसी कोश है ना सिर्फ हिंदे के चाड़ दांगा जादा केलकुलेट दा क्रेटिकल एंगल पड़ो टी अयार अपलाइट ट्रैवलिंग प्रम वर्टर इंटू एक वरी एंड ग्लास इंटू एंटू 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 आइड़ो जी अपने को जीड़ेगे वरीयरबल गिवन एक एंटू जी आगया एक एक एम डब्ल्यू आ गया वान कॉइंट डबल प्री एक वरीलाइट अपने चलिया जी एस तर्च आच वॉटर इंटु एर वोटर इनटु एर किदर होगे एक अपना ऐसे पुट जे आ मैं फेर दुबारा बोले आए इस चीनु लेखन चे नहों सागदिया ओधिया ओधिमाग चे रखो जदो लाइट वॉटर टू एर गईया वह साइन सी या पर अपने को आप अधियु कदे नी कोशन चे तिटी नी सथारक हमेशह अव्यू डबल्यू देती हो इंध इसली इनू पुटा जय कीटा थासि अनु वह इनवर्ट करके लिख लिया होया ख्ली यससली अपने कोल आ अ चंडिशने काॉंदि क्ली अपना साइन-सी का पॉर्मूला वान वान कोई प्यूंट री तुल करता आंगे ए यह सर लाइट किदरो कितनों लेकेगा ग्लास चुवाटर ग्लास टुवाटर इधा मतलब जे होने में इतने म्यू लिखना ठेके और फेर दुबारा इनों वानवे साइंसी गी फॉर्म चलेखना में मीडियू किदा किदा लिखना व्वांड तो ग्लास अपा कंसेडर गारा कि यही ग्लास टुवाटर अपर वही उपर वली कंडिशन की जे उनदा लिखना ते पर इनुपटा लिखांगी थेके यहनु जे पोटा लिखना थे इस मॉमेंट ती इनुआ इंवापा डिफाइं गालांगे एंदी कार्या किनना डिवाइड करावां कि 1.5 by 1.33 यानि ग्लास दे रिप्रेक्टिव इंडेक्स दो वाटर दे रिप्रेक्टिव इंडेक्स ना निवाइड करावां कि जो रेशो बंदी पर यह अपने को लोग तो साइन सी दी वैलियो आज एतो पामिकार दो साइन सी अपने को लागया म्यू डवल्यू वाइड म्यू जी ठीक है 1.33 ओवर 1.5 सॉल कर लो अच्छा जे मान लो अपाप उठा लेख बैठे तो अनपता लाग जो कि भी अपागल्द कीता साइन की वैलियो वन से बड़ी नहीं होती हाँ एदा मतलब आर रेशो में शाँ वन तो लेसरी बन नहीं है ठीक है ना तो इस करके जे रेशो अपनी कि से गलती ना ग्रेटर दन वान बांदी पर यह मला पाटम पुठियां लेखिया होगी है क्लियर निगल है यह सब्सक्राइब करो जल्ली जल्दी कैमरा ओन करो ठेक है जी अपने नमेरिकल जोने बुठ अपनों इस कोशिंट यह क्या सिखा वान फेस ऑफ प्रिजम यानि सब्सक्राइब को प्रिजम गिवन हो गया ठीक है इस प्रिजम दे इक प्रिजम अप्रेटिव प्रिजम अफ रिफ्रेक्टिव इंडेक्स 1.5 एंड एंगल सेवंटी फाइब डिग्री एंगल होया जी इन उसी एंगल अफ प्रिजम के नहीं अगले चेप्टर चे करांगे विस कर लों आप उत जड़ा वर्टेक्स ते एंगल बांदा इंगल उसी एंगल आफ प्रिजम के नहीं है और यहां पनों की क्या कि भी जेड़ा प्रिजम 1.5 रिफ्रेक्टिव इंडेक्स होला थे उदा एंगल प्रिजम 75 डिग्री या इस प्रिजम नूं कवर कीता एक लीक्वेड ना जिदा रिफ्रेक्टिव इंडेक्स थ्री रूट टू बाइ पूर यानि एक फेस बैक्स नूं कवर कीता किसे पासे दिखा दू आ याने किल्द एक इस साइड में कोई लीक्वेड रूट प्रिजम परम में हैं कि खीटा हो एक में श्येप जो मरजी बना सब्णी उसी यहां इसे लीकवेड बार इंडेक्स रिड़ाब इक लिग्वेड दार इप्रेक्टि कि अपने को थी रूट टूबाइ पूर गिवन ठीक है जी यहीं आम मीडियम दा रिफ्रेक्टिव नेक्स थी रूट टूबाइ फोर बॉटल दा 1.5 इंदले बासे एर मीडियम हुन उन्हें अपनों क्या किस तो बात करना जी वट शुडबी दे एंगल अफ इंसिदेंस अफ दे लाइट उन्दा क्लियर फेस थे हित कार दी भाई या यैनि इखे मेरकोल आं इन्सिदेंट रिय हो लॉंग चले गई कि दा मतलब है हुएगा जिस पॉइंट ते टी आई-ाइ-ार होनी या इत्व ते टी आई-ार होनो रही क्योंकि ऐसले लाइट रेट टू डैंसर गई है इसलिक कोई आप पॉइंट ते टी आई-ार नहीं पॉसिबल इनिगल समय लगी यह संसर बाद लाइट जाओ इत्व ऐसाच सिंपल रिफ्रेक्शन करके अगले पेस्ते जाके हिट करेगी उन ए चेक कर लो कि आ रिफ्रेक्टिव इंडेक्स दी वैल्यू जड़िया एक नीबांदी है ठीके और ए वैल्यू जड़िया क्या ग्लास दे रिफ्रेक्टिव जड़ियम होएगा थे आ मेरा रिफ्रेक्टिव मेडियम है एक तो लाइट जड़ो पासो नोई पहलो एथे एंगल अप इंसीडेंस दसना एंगल अप इंसीडेंस बांदा इंसीडेंट रेते नॉर्मल एदा मतलब आप एसा आप एसा इस पेसबार पर प्रेंडिक्टिव जानी सी ते टोवर्ट्स दा नॉर्मल हो जाएगी एदा मतलब मेडी लाइट तो नॉर्मल बांदो बेंड होके इस साइडेंस चलेगी ते आथ आते एदा एंगल अप पर रिफ्रेक्शन आ जाएगा इन्नों आर्वन लेक दिनने इना क्लियर इना क्लियर इस पुन ए जाएगा और लाइट चलेए मेरी एस वेले डेंसर टू रेर ठीक हैं ते जदो लाइट डेंसर टू रेर जानी जे एदी टिया रहा थे पैली कंडिशन जस्तिपाइड और ओदो एंगल अप इंसी डेंसर नू की कहने अप प्रिटिकल एंगल दमाग लाओ जे लाइट इस अगल समेल लगी ते यह से लॉग आगेगा ते अनुप इंसी डेंस दा नाम जेड़ा एक क्रिटिकल एंगल हो जोगा आगल समेलगी यह से लिखने पहें जिन्हों आई टू को लिख रहे हैं इन्हों इट्रेकारे कर लिखने लगिया इदा मदला एसे वेले पहरा आई टू जड़ा ओसी बांजू यह से लबना की डाइगराम अपनी कंप्लीटा तुसी पांड़ करना आई वन ठीक है जे मैं एदा रिप्रेक्टिव इंडेक्स कमा आ इंटर्फेस दे उते इनों पुछ नाम देदा पी पॉइंट आ गया आप मेरा क्यू आ गया जेना पी पॉइंट ते स्नेल लॉ लाना हु ठीक है क्योंकि मैं आई वन कटना इदर आरवन नहीं में लिंक करना हुए ते इस थांके में स्नेल लॉ वर सब्सक्राइब इस नहीं लॉ लाईए ते वी राइड ए नियू जी क्योंकि एदर एदर एक ते गलास आ ठीक है एदी रेश्यो आ जाएगी साइन आई वन अपने कोशन चोने आई वान लब बन्नों किया एदर साइन आई वन एको काड़के राख दिये साइन आई वान दी वैल्यू अपने को लागी जी ए मियू जी इन्टू साइन आरवन इदा मतला आई वन कटली मैंनों की की चाहिएदा बेटे हैगे हैं सारे जाने आरवन चाहिए इदर मतला अपने को एम यू जी हैगा आरवन दी वैल्यू जी होएगी तब फेर मेरा आई वान निकलना इदर मतल जो अपन सब्तों पेलो लबना पेना ओकेड़ आपर ये बल होया आरवन वास्ते एक कंसेप्ट जड़ा यूज होना मां यह ऐसाच अगले चैप्टर जो अपने प्रूव जड़ा वा वो अगले चैप्टर जगरांगे बिटा आब बते जे मैं नॉर्मल हो अग्ये तक एक्स्टेंड कार ला मां ते एथे में कोल आरवन प्लस आई टू प् दूजे पासे एक कंडिशन होर लमांगे कि आज मैं ऐसाच एक इते क्वाडी लेट्रियल लें लगया ए पी आप वाइंगल मेरा जड़ा नॉर्मल दे नाल बनेया इस थाथे आएंगल मेरा नाइंटी होएगा इनिगल से में लग रही क्योंकि इन नहीं बार आएंटी डिगरिया कि आज मेरा नाइंटी होएगा एदा मतलब होगया और पॉर एंगल दे साम थी शिक्स्टी ओडे चो नबबबबय दो निकल गे एदा मतलब एंगल एंगल ओ दी सम जड़िया एंगल ये ते एंगल ओ द यह सब दोजे बसे आर बन प्लस आई टू प्लस ओ इसां भी वानेटी होएगी ट्रैंगल देना एंगल दी ओदे बहाफ ते अपा इनुँ एक्वेट करके एक प्रपरटी प्रूप कर लेने ओने आर बन प्लस आई टू एक्वल टू एंगल अप्रिजम जो लाइन बोल दा प्यां ओ आ लिखन लगिया इन दा फिगर नेक्स चेप्टर दे विचे प्रूफ दार के दमागा इस वाज़े सर्फ कंडिशन लेख रहां इन फिक्टर आर बन प्लस आई टू इक्वल टू एंगल अप्रिजम एदे वेल्म प्रिशची तो एंडेक्स दे एलप ना आमने क्रिटिकल एंगल कर संग्दा इस रहां इस अभाइन को तो लेकि आन लग गया एंग इन को फूर्शन दे अंदर आम यू जी हगिया इना दो चीज़ना दी हल्प ना ठीकिट अ इसे आए डिलेहिशन्ण लेकर उपर में को लीओट दा रिपर एक गुल गलास दा इना दो दी हैल्प ना मैं रिटिकल एंगल अपसा आदा या सिर्च ये में को रिटिगल एंगल इसे अंगल नीकल आंदा ते क्रीटिटीकल एंगल मेरा आई दो दा नाम है इदा मगले इक तरह में को लो आई टू आ गया कि जे मेरे को लो आई टू निकल आया ते इत्थे असी ए क्या कि भी आरवन प्लस आई टू ए दे बराबरा एंगल प्रिजम कोश्च चे दिता आई टू तो सी तो लाब बढ़ेया एंगल आरवन आजू यह स्थे आरवन इतो कैल्कुलेट हो गया आरवन की वेल्यू में इते पुट आप काला एम्यू जी वान पॉइंट फाइगा एमल आई वन निकल आएगा प्रॉप्र यह स्थे एट बनाने आप अपा उन इते शड़ेया कि भी आई वन करना सी थे आरवन पर फैलो फाइंट अगरो आरवन वास्थे आप रपरटी और एदे वास्थे उन आप जदो फर्दर कंटीन वार्टी ना आप एले फाइंट करता हैं कि यह आई तो मेरा सी आप यह दे बराबर आ और ए वास्थे अपर कंडीशन लिखी एदव अपर कंडिशन लेखी है नाव एल व्यूजी नाव एल मूजी क्योंकि आप्स घ्रत अपर रेजर चाहिदा थाले टैंसर चाहिदा एमन एल्फम्युजी विचिज उपूल टू म्यूजी बाइ एल एक तो वन बैसाइन सी आ जाएगा क्लियर निकल इस ते एक इस अपने को लेकिल नेक्स अपने को लेकिल ने कैलकुलेशन तुर्णी सौकी हो जाएगी और लेकृट दा रिप्रेक्टिव नेक्स अड़को दिता हो या सी ओने तो वायद वायद रिप्रेक्टिव तुर्णी तो बाइव टूद्टिव नेक्स साइन अवेट इन्य में जीज़ मू सौल करदमा एक मिठान सारें को जै किसे दि क्लास हागी यहो दो मिनली बेड कारो एंपने को गारण स pont फान सनसी अपने गोल्डा कि अधो बनाद साइन सी बनेबय टुआ जो कैसर नहीं वाण बैट नहीं आना तुन रूट एप यह भी अश्य को एक तो साइन सिर्य आई एक तो साइन सी ना संब ना भाचिवां रूट टू इसाइन जी बाटिवां पर टू साइन जी एंगल ज्टा हुए नेगा देखर अपने कुल एंगल फाइप आगी नीद आइटू आगया यह थे आई अपने कुल आपने कुल आरवन इकोल डू आ जाएगा 75 माइनस 45 के बाले क्या जिया अपना 30 डेगरी तो आम एकोल विरियेबल आ गया लास्ट इत्थे स्टेप ते आ जो एकोल अपने कोल वैल्यू आ जाएगी 1.5 इकोल टू स्वारी आई बाले से दी कुशन ला देने स्वारी आई आ जाएगा अपने कोल 1.5 इंटो साइन ओप थर्टी वोजू जी वे नयानियों केल्कोलेशन हो जो जू क्लीर अ येस सर चलो आया सुले बदा कौन एंटर कर दा प्या मैं हूं बैटमेन एदा दा कूं बंदा रा झाल झाल